हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है लास्ट वीक बहुत अच्छा गुजरा होगा, क्योंकि ये साल का पहला वीक था और साल का पहला मंथ है, तो ट्रेडिंग में आपको समझने में थोड़ी सी दुश्वारी होगी। मैं एक चीज आपको बताना चाहता हूँ वीडियो के स्टार्ट में ही कि भाई मार्केट हर तीन महीने बाद अपना पैटर्न चेंज करती है, तो please keep in your mind कि मार्केट हर तीन महीने बाद अपना पैटर्न चेंज करेगी करेगी। अगर आपको स्ट्रेटजी यूज कर रहे हो, कोई रोबोट यूज कर रहे हो, या आप मार्केट के हाई लोज को देख रहे हो, तो उसमें आपको डिस्टर्बनेस आ सकती है और आपको अपना एल्गो अपडेट करने की जरूरत है। So please keep in this on your mind carefully, because बहुत ज्यादा लोग तीन महीने प्रॉफिट करते हैं, उसके बाद लॉस करना स्टार्ट कर देते हैं। एनी हो, हम बातों को बाद में करेंगे, पहले वीडियो स्टार्ट करेंगे। So my name is Raheel Nawaz and welcome to Forexustaad.com. Okay जी, तो अभी हम आप आ गए हैं अपनी स्क्रीन पे और हमें नजर आ रहा है आज मंडे का दिन। और मंडे के दिन में क्या है हमारे पास? मंडे के दिन में एक चाइना की जीडीपी क्वार्टर बाय ईयर है। ये अजीब ही न्यूज़ है, quarter by year, year by year, quarter by quarter, या लेकिन ये आज नहीं सुन ली एक term quarter by year. Anyhow, अगर हम बात करें तो आज यूएस का बैंक हॉलीडे है, और अगर मैं वजह पता करना चाहूँ क्या वजह है, तो US bank will be close in observing. अच्छा जी, ये किंग डे है कोई, उसकी वजह से ये क्लोज होगा, आज बैंक्स क्लोज होंगे। सो ट्रेडिंग में भी कोई मज़ा आने वाला नहीं है, तो मंडे को छुट्टी करो। अगर हम बात करें कैड की और बाकी पेयर्स की, पाउंड की वगैरह, तो उसमें मूवमेंट होगी और यूरो यूएसडी वगैरह में ट्रेड कर सकते हैं। अगर हम बात करें 18 जैन ट्यूसडे की, तो जेपीवाई की आते ही बड़ी न्यूज़ है और पूरा दिन ये जारी रहेगी। और इसके अलावा हम बात करें तो यूरो की न्यूज़ है, यूएसडी की न्यूज़, लेकिन अगेन लो इम्पैक्टेड है। अगर हम बात करें बुध की, तो बुध को आपको पता है हमें लाइव आना होता है, तो तगड़ी न्यूज़ हमें चाहिए होती हैं। तो सबसे पहले पाउंड की न्यूज़ है, year by year CPI, year by year core CPI, year by year and CPI month by month भी है साढ़े छः बजे, और जीबीपी की भी न्यूज़ है। सो uh, ये स्पीक है, तो मज़ा आने वाला है मेरे ख्याल से साढ़े छः बजे। मैं दो बजे लाइव आ जाऊंगा और कोशिश करूंगा छः, साढ़े छः, सात बजे तक आपके साथ ही रहूँ। तो एक लंबी स्ट्रीम होने वाली जिसमें मैं आपको कुछ नई स्ट्रेटजी भी टीच करूंगा इंशाल्लाह। अगर हम बात करें जुमेरात की, तो जुमेरात वाले दिन जिस दिन हमने फेसबुक पे लाइव आना होता है, तो AUD की न्यूज़ हैं, इसके अलावा USD की कुछ न्यूज़ हैं, होम सेल है या नेचुरल गैस वगैरह या क्रूड ऑयल की इन्वेंट्रीज वगैरह हैं, तो ये यूएस की भी कुछ है, लेकिन लो इम्पैक्टेड या मीडियम इम्पैक्टेड न्यूज़ हैं। अगर हम बात करें फ्राइडे की, तो Friday is a big day and last day of the week, but again कोई न्यूज़ आपको नज़र नहीं आएगी, बिकॉज मैंने आपको बताया कि साल के जो पहले दिन होते हैं उनमें गर्मा गर्मी इसलिए कि वो क्लोजिंग होता है ईयर का, लेकिन अब जो है काम ठंडा होने वाला है, रूटीन भी आने वाला है। सो तीन महीने जो रूटीन चेंज करने वाली वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने बात की थी, वही हो रहा है सेम, कि अब मार्केट ने अपना पैटर्न बिहेवियर चाल चलन चेंज करना है। अगर आप कोई सिग्नल दे रहे थे और वो हिट करता जा रहा है प्रॉफिट, तो अब बारी आ चुकी है कि अब आपको कुछ लॉसेज फेस करने पड़ सकते हैं। देखें, अगर अब ये इसकी एग्जांपल मैं दिखाता हूँ आपको। हमने लास्ट वीक जो सिग्नल दिया था आपको कि मार्केट जो है वो हम इसको अठारह बीस या अठारह पंद्रह से उसको सेल करेंगे, तो मार्केट हमारी ट्रेड प्रॉफिट में पूरा वीक तीन दफ़ा आई है और तीनों दफ़ा वो एंड में लॉस में क्लोज हुई है तीन चार दफ़ा, और ये मार्केट ने हाई लगाया अठारह तीस का, और जबकि हमारा जो स्टॉप लॉस था वो अठारह चालीस था। तो ये है वो चेंज जिसकी मैं बात कर रहा हूँ कि मार्केट हर तीन महीने बाद अपना पैटर्न, तो उसने चेंज कर लिया अपना पैटर्न। अब हमें समझने में थोड़ी सी मुश्किलात आएंगी ज़रूर, लेकिन हम कवर कर लेंगे वो। ये देखें जी, मार्केट मूविंग एवरेज लाइन को क्रॉस कर चुकी है, ऊपर आ चुकी है, कंफर्म हो चुकी है, और मुझे लगता है कि अब बाय साइड पे जाना चाहिए। But there is no interest in market. Market के अंदर कोई वॉल्यूम नहीं है, कोई न्यूज़ नहीं है, कोई बड़ी प्रोजेक्शन नहीं है। आल्दो कि कोई अल्लाह ना करे हमें कोई ब्रेकिंग न्यूज़ देखने को मिले, लेकिन यह है कि अभी फ़िलहाल मुझे कुछ ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि मार्केट हिले जुलेगी। तो मार्केट इस हफ्ते में कुछ चांसेस इस तरीके के हैं। सबसे पहले हम अपने मंथली स्टार्ट करते हैं और फिर मैं आपको एंड पे अपने एंडिंग वर्ड देता हूँ जो चांसेस हैं। तो लास्ट मंथ कैसा रहा जी? ये जो हमारा मंथ है वो स्टार्ट हुआ नीचे से, आते ही मार्केट ने जनाब, थोड़ा सा ये खूबसूरत नहीं लग रहा तो रीसेट करते हैं हम इसको। मार्केट ने जनाब सत्रह छियासी लगाया और उसके बाद हाई गई और मार्केट अब वो बुलिश रन की तरफ है। मार्केट का मोमेंटम ऐसा लग रहा है कि ये बुलिश ट्रेड क्लोज होगी मंथली, ऐसा अभी तो लग रहा है। तो ये मंथली में तो हमें नजर आ रही है मार्केट बुलिश। अगर हम वीकली में बात करें तो लास्ट वीक की जो कैंडल है वो बुलिश क्लोज हुई है और वो बुलिश ही कैंडल बनी है। आल्दो कि मुझे लग रहा था कि वो मूविंग एवरेज लाइन को क्रॉस ओवर करेगी और मैनिपुलेट करने की कोशिश करेगी, इसी दौरान हमारा टीपी हिट हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सो वीकली आते ही वो बुलिश की तरफ चला गया, तो यहाँ पे चांसेस हैं कि हमें इस ट्रेड से निकलने का चांस मिलेगा और बेरिश भी आएगी। लेकिन आल्दो मुझे जो लग रहा है कि वीकली भी कैंडल बुलिश ही होने वाली है। अब बात कर लेते हैं डेली पे, इंट्राडे ट्रेडर की इंटरेस्ट की बात कर लेते हैं। इंट्राडे ट्रेडर क्या चाह रहे हैं भाई? देखो, गोल्ड एक एक रेंज में जा रहा है और आइंदा वीक में आपको कोई बड़ा इवेंट, कोई बड़ा प्रोजेक्ट, कोई बड़ी न्यूज़ नज़र नहीं आ रही, कोई बड़ी फंडामेंटल हैपनिंग नज़र नहीं आ रही और साल का स्टार्ट है, काम ठंडा मट्ठा ही रहेगा। So I strongly suggest you कि मार्केट जो है वो एक रेंज में मूव करेगी और वो रेंज कितनी हो सकती है, अब वो रेंज हम पहले ड्रॉ कर लेते हैं जी। लें जी, ये एक रेंज हमें मार्केट के अंदर नज़र आ रही है कि ये रेंज हो सकती है। सो let us सबसे पहले तो अपना सिग्नल डिलीट करते हैं क्योंकि अब वो एक वैलिड सिग्नल नहीं रहा। और अगर आपने इस ट्रेड से निकलना है तो कोई मसला नहीं, आपको इस ट्रेड से निकलने के चांसेस मिलेंगे। मार्केट अगेन 1815 या 1810 की रेंज में आने वाली है बड़ी जल्दी। वो मार्केट रेंज में जो है, वो जो एक मैंने दायरा ड्रॉ कर दिया, मार्केट ने उसी रेंज में ही मूव करना है। सबसे पहले तो मैं इसका कलर चेंज करता हूँ, so you can get my point. अच्छा जी, अब देखें, अब मार्केट ने इस रेंज में मूव करना है। वो रेंज थोड़ी सी मैं नीचे ले आता हूँ 1805 तक, और थोड़ी सी ऊपर भी ले जाते हैं हम 1835 तक। तो ये है मार्केट की रेंज। अच्छा, मैंने पहले जो नैरो डाउन किया था वो पहले मैंने बिल्कुल ही सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस या बिल्कुल ही उसको कैद कर लिया था। अब मैंने उसको मार्जिन दिया है स्पाइक्स का। आप समझ रहे हैं मेरी बात? स्पाइक्स का मार्जिन इसलिए दिया है ताकि मार्केट पाँच दस पीप ऊपर नीचे मूव करती है तो आप घबराए नहीं, वो एक स्पाइक ही होती है। सो मार्केट का जो लो होगा वो इसकी मूविंग एवरेज लाइन यानी कि 1815, और जो मार्केट का हाई होगा वो 1830 या 1835 लगा सकती है इस वीक में, तो और मार्केट रेंज में ही रहेगी। लेकिन अगर इस रेंज को ब्रेक करती है, 1830 को ब्रेक करती है, 35 को ब्रेक करके क्लोज होती है, तो वो गोना ट्रेड बुलिश 1850 65 तक हम इसको बुलिश साइड पे ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन अगर लो को ब्रेक करती है, 1800 को ब्रेक करती है, तो फिर ये 1780 1765 की रेंज में भी जा सकती है। लेकिन वो वर्स्ट कंडीशन में होगा कि मार्केट में बहुत ज़्यादा डिमांड, बहुत ज़्यादा सप्लाई, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम आ जाए, या मार्केट में कोई बड़ी न्यूज़ आ जाए, या मार्केट में कोई ब्रेकिंग न्यूज़ आ जाए, बैड न्यूज़ आ जाए, या कोई बहुत ही अच्छी न्यूज़ आ जाए, तो इस सूरत में, वरना मार्केट रेंज में रहेगी गोल्ड की। तो गोल्ड की इस वीक में मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि मैं इस वीक में इंशाल्लाह आपको पाउंड की भी सिग्नल दूंगा, यूरो के भी दूंगा और ऑयल के भी दूंगा, तो उसमें ट्रेड करने का इंशाल्लाह आपको ज़्यादा मजा आएगा। अच्छा जी, हम आगे चलते हैं, आरली की तरफ चलते हैं। आरली में क्या हमारे पास कंडीशन निकल के आ रही है? आरली में हमारे पास यहाँ पे एक बेरिश पॉइंट निकल के आ रहा है। 1822 से मार्केट अगेन नीचे जा सकती है 1815 16 तक मार्केट यहाँ से अगेन नीचे मूव कर सकती है। ये बड़े ही शॉर्ट टर्म के लिए आपको बता रहा हूं मैं।
जो स्कैल्पर हजरात हैं, शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं, वो यहाँ पे सेल की ट्रेड लगा के प्रॉफिट कमा सकते हैं। ऑल दो के जो मेरी वीडियो लेट हो, हो ना जाए तब तक ये मूव ना हो जाए, अब पता नहीं, अब हम कोशिश करेंगे कि पिछ अगले एक, एक घंटे में इसको रिलीज़ कर दें। अगर हम बात करें एच फोर की, तो भाई मेरे एच फोर के अंदर मार्केट जो है वो अठारह सौ पाँच तक बता रही है, क्लियर कट में आ सकती हूँ, अट्ठाईस तक तीस तक मेरा हाई है। तो ये ये एक मार्केट की एक डायरेक्शन निकल के आ रही है। आज लोग मुझे कोई कोई बड़ी एक्सपेक्टेड मूव इस वीक में लग नहीं रही, अगर लगती होती तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि बुध को मुझे लाइव ज्वाइन करें और आज मुझे फेसबुक पे भी ज्वाइन कीजिएगा, मंडे को मैं आज लाइव आऊँगा फेसबुक पे भी। इसके अलावा इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और ट्विटर पे मुझे लाजमी फॉलो कर लीजिएगा। और वीडियो पसंद आई तो लाइक, नहीं पसंद आई तो डिसलाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में अपनी राय का इजहार कीजिएगा कि ये वीडियोस आपको पसंद आ रही हैं या नहीं, और किन और पेयर्स के बारे में आप वीकली एनालिसिस चाह रहे हैं। So we can make videos on every week on your suggested pair. तो रहील व्हीलचेयर वाला साइनिंग ऑफ, अल्लाह हाफिज़।